Friends welcome to my channel mathematics studies. आज हम B A B S C fifth semester की बुक ग्रुप्स एंड रिंग का चैप्टर नंबर फ़र्स्ट के एक्सरसाइज 1.2 का लेक्चर फिफ्थ देखेंगे। देखो लेक्चर नंबर फोर्थ के अंदर मैंने आपको ऑर्डर के बारे में बताया था, ठीक? उसके अंदर हमारा क्या होता था कि अगर मेरा मान लो कोई एलिमेंट ए है, उसका ऑर्डर एन है तो ए की पावर एन आइडेंटिटी के इक्वल हो जाता था, ठीक है? और अगर मेरा ए की पावर एन आइडेंटिटी दे रखा है तो जो मेरा ऑर्डर ऑफ़ ए है वो less than equal to n हो जाता था। ये हमने लेक्चर नंबर फोर्थ में बिल्कुल डिटेल में पढ़ लिए थे और ऑर्डर से रिलेटेड एक थ्योरम भी हमने कर ली थी। आज है हमारी थ्योरम नंबर सेकंड। क्या बोलती है हमारी थ्योरम नंबर सेकंड कि जो ऑर्डर होगा ना, the order of an element of a group, एक हमें ग्रुप दे रखा है, ठीक, उसका एक हमने एलिमेंट ले लिया ए, जो उसका ऑर्डर होगा ना, order of an element of group is the same as that of its inverse. मतलब जो हमारा हमने एलिमेंट लिया ना ए ग्रुप के अंदर से, और एक ए और जो उसका इन्वर्स होगा ए इन्वर्स, ए का इन्वर्स क्या लिया ए इन्वर्स, जो इन दोनों का ऑर्डर होगा ना वो क्या होगा सेम। ये हमें प्रूव करना है। क्या है कि एक एलिमेंट दे रखा है उस जो कि हमने जी के अंदर से लिया है, हमें प्रूव करना है कि जो उसका इन्वर्स होगा ना उसका ऑर्डर, मतलब ऑर्डर ऑफ ए और ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स हमें क्या करना है, इक्वल प्रूव करना है, ठीक है। तो हम सबसे पहले तो हमें क्या ही दे रखा है इसके अंदर कि एक एलिमेंट है ग्रुप के अंदर से, ठीक है। तो हमने क्या कर लिया, let A be any element of group G, कोई भी एक ए एलिमेंट है जी ग्रुप का, ठीक है। और हमने मान लिया कि जो ऑर्डर है ना, ऑर्डर ऑफ ए, वो हमारा क्या है, एन है। हाँ, एक मिनट के लिए ये रुको, क्या है ए हमने कोई भी एलिमेंट ले लिया जी ग्रुप का। अब देखो हमारे पास है ना, इसके अंदर हमें क्या करना है, ऑर्डर को बताना है कि जो ऑर्डर होगा ना एलिमेंट का और इनवर्स का वो इक्वल है। तो जो ऑर्डर है वो हमारा फाइनाइट भी हो सकता है और इनफाइनाइट भी हो सकता है। मेन तो हमारे दो केस हो गए ना इसके अंदर प्रोड्यूस, कि जो मेरा ऑर्डर है तो वो फाइनाइट हो या इनफाइनाइट हो, ठीक है। अगर मेरा क्या है कि ऑर्डर ऑफ ए मैं फाइनाइट ले रही हूँ तो ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स भी मेरा फाइनाइट आना चाहिए, और अगर मैं ऑर्डर ऑफ ए इनफाइनाइट ले रही हूँ तो ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स भी मेरा इनफाइनाइट आना चाहिए, राइट। इस तरीके से हमें करना है, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे दो केस बनेंगे कि अगर मेरा ऑर्डर ऑफ ए फाइनाइट है देन हम प्रूव करेंगे कि ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स भी उसी के इक्वल होगा, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट केस क्या है कि जो मेरा ऑर्डर ऑफ ए है ना वो क्या है, फाइनाइट है, ठीक है। और वो मैंने इस तरीके से मान लिया कि जो ऑर्डर ऑफ ए है वो मैंने क्या मान लिया, एन मान लिया कोई वैल्यू, ठीक। और ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स मैंने लेट कर लिया, वो क्या है मेरा एम है, ओके।
और मुझे इसके अंदर प्रूव क्या करना है कि ये दोनों की दोनों वैल्यू क्या हो जाए, एक टाइम पे इक्वल हो जाएँ, और ये इक्वल होते ही हमारे जो थ्योरम है वो वो प्रूव हो जाएगी फाइनाइट के केस के लिए। देन हम इनफाइनाइट का केस लेंगे। ओके, अगर मेरा ऑर्डर ए है तो ऑर्डर ऑफ ए अगर फाइनाइट है तो ऑर्डर ऑफ ए मैंने क्या मान लिया, कोई फाइनाइट वैल्यू एन, और ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स मैंने क्या मान लिया, कोई वैल्यू एम। ओके, और मुझे किसी तरीके से क्या प्रूव करना है कि एन इक्वल हो जाए एम के। तो अब ये प्रूव करना है हमें कि एन के वैल्यू एम के इक्वल है। तो हम क्या करेंगे इसके अंदर, जो गिवन चीज़ है उसका यूज़ करेंगे। हमें क्या पता है कि ऑर्डर ऑफ ए मेरा क्या है, एन है। अगर मेरा ऑर्डर ऑफ ए एन है तो ए की पावर एन किसके इक्वल हो जाएगी, आइडेंटिटी के इक्वल। ये तो हमारी ऑर्डर की डेफिनेशन होती थी, राइट। ए की पावर एन का मतलब क्या है यहाँ पे कि मैं ए के ऊपर ऑपरेशन लगा दूँ, ए इंटू ए, यहाँ पे हमारा कोई भी ऑपरेशन हो सकता है डॉट की जगह, इक्वल टू ई, और ये हमारा कितने टाइम्स लिख रखा है हमने, एन टाइम्स। इसका मतलब तो हमारा यही है। ओके, अब देखो ये हमारा ये हो गया, बट हमें इसको रिलेट किसके साथ करना है, इनवर्स के साथ। किसी तरीके से हम इसको इनवर्स के साथ रिलेट कर दें तो हमने क्या कर दिया, दोनों तरफ इनवर्स ले लिया, इनवर्स इक्वल टू आइडेंटिटी का इनवर्स। अब देखो इनवर्स खुलता है तो कैसे होता है, पीछे से हम ओपन करना शुरू करते हैं, वो तो बाई चांस क्योंकि यहाँ पे भी आगे भी ए ए है और पीछे भी ए है, तो हमारे इसी तरीके से ओपन होगा A inverse, A inverse, A inverse up to so on, A inverse कितने टाइम्स, एन टाइम्स। आइडेंटिटी का इनवर्स कर दो, वो आइडेंटिटी के इक्वल ही होता है, तो हमारा ये आ गया एन टाइम्स है। जैसे मैंने इसको इस तरीके से ओपन कर दिया था, इस तरीके से मैं इसको क्लोज भी तो कर सकती हूँ कि एक इनवर्स की एन इक्वल टू आइडेंटिटी आ गया, राइट। और इसका मतलब क्या है, देखो मेरा ऑर्डर ऑफ ए अगर आइडेंटिटी होता था तो क्या होता था वहाँ पे, ए की पावर एन, अगर मेरा ऑर्डर ऑफ ए आइडेंटिटी होता था तो उसका मतलब मेरा क्या होता था, सॉरी अगर मेरा ऑर्डर ऑफ ए एन होता था तो उसका मतलब क्या होता था, ए की power n equal to identity, और अगर मेरा ए की पावर एन आइडेंटिटी होता था उसका मतलब होता था order of A less than equal to n. अब यहाँ पे मेरा क्या है कि ए की पावर एन आइडेंटिटी मतलब ए इनवर्स की पावर एन आइडेंटिटी है, तो क्या हो जाएगा, order of A inverse is less than equal to n. यहाँ बस ए की जगह इनवर्स है तो हमारा इस तरीके से होगा। अब देखो ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स मैंने क्या लिया था यहाँ पे वैल्यू एम, तो जो मेरा एम है वो less than equal to n आ गया, ठीक है। ये हमने मान ली इक्वेशन नंबर वन। ऑल्सो जो हमारी ये एन वैल्यू है मैंने क्या ली थी, फाइनाइट ली थी, और जो मेरा कोई इनवर्स जो ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स है ना वो किसी फाइनाइट वैल्यू से लेस आ गया, इसका मतलब जो ये वैल्यू है वो भी क्या हो गई मेरी फाइनाइट हो गई। और एक इक्वेशन यहाँ से क्या बन गई, जो मैंने ये वैल्यू ली थी ना एम, वो less than equal to n आ गई, ठीक है। अब मैंने कहाँ से स्टार्ट किया था, order of A equal to n से, तो मेरी ये इक्वेशन आ गई। अब मैं क्या लेके चलूँगी कि order of A inverse equal to m से हम इसको स्टार्ट करेंगे तो देखेंगे हम हमारी इक्वेशन क्या आएगी कि ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स अगर मेरा एम है तो इसका मतलब क्या होगा कि उसकी पावर अगर मैं एम कर दूँ तो वो क्या आएगा, आइडेंटिटी। बिल्कुल सिमिलर स्टेप चलेंगे अभी यही वाले। और इसका मतलब क्या है कि मैं इसको कितने टाइम्स लिख रही हूँ यहाँ पे इस तरीके से m times equal to identity. अब मुझे इसको किसके साथ कनेक्ट करना है, जैसे इनवर्स वाले पार्ट को मुझे ए के साथ कनेक्ट करना है, तो अगर मैं यहाँ पे इनवर्स ले लूँ तो ये ए बन जाएगा हमारा। तो हमने क्या किया, दोनों साइड इनवर्स ले लिया। तो इसको ओपन करो, ए के इनवर्स का इनवर्स किसके इक्वल होता है, ए के इक्वल होता है। ये हमने पहले थ्योरम करी थी उसके अंदर प्रूव कर रखा है। तो ए ए ए एम टाइम्स और आइडेंटिटी का इनवर्स आइडेंटिटी होता है। इसको हम लिख सकते हैं कि power m equal to identity, और इसका मतलब क्या हो गया कि ऑर्डर ऑफ ए है ना वो लेस देन इक्वल टू क्या है एम, और ऑर्डर ऑफ ए हम क्या लेके चले थे स्टार्टिंग में एन, तो n less than equal to m आ गया। इस इक्वेशन में हमारा क्या है कि m value less than equal to n है, इस इक्वेशन में क्या है n value less than equal to m है। इसका मतलब दोनों का अगर हम ज्वाइन कर दें तो हमारी कॉमन चीज़ क्या है कि ये दोनों क्या है इक्वल हैं, तो एन इक्वल टू एम हमारा हो गया, और यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था, राइट। और हमारा फाइनाइट भी हो गया था क्योंकि ये किसी पर्टिकुलर वैल्यू से छोटा आ गया था, तो ये फाइनाइट भी हो गया था और हमारे इक्वल भी आ गए। तो हमारा अगर फाइनाइट है ए तो ए इनवर्स का ऑर्डर भी फाइनाइट होगा, और हमारे जो ऑर्डर हमने लिए थे ऑर्डर ऑफ ए एन और order of A inverse m, वो दोनों भी हमारे क्या हो गए, इक्वल हो गए, एन इक्वल टू एम आ गया अगर हमारा फाइनाइट का केस है तो। अब अगर हम ले ले केस सेकंड कि अगर मेरा जो ऑर्डर ऑफ ए है ना वो इनफाइनाइट है, तो मुझे क्या प्रूव करना है कि जो ए इनवर्स का ऑर्डर है वो भी क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा। तो हमारी ये थ्योरम कंप्लीट प्रूव हो जाएगी। अब हम लेके चलेंगे केस नंबर सेकंड। अगर मेरा ऑर्डर ऑफ ए क्या हो जाए infinite, if the order of A is infinite, ठीक है, तो मुझे क्या प्रूव करना है कि जो ए इनवर्स का ऑर्डर है ना वो भी क्या हो जाए, इनफाइनाइट हो जाए। तो मैं है ना कॉन्ट्राडिक्शन से इसको प्रूव करूँगी। तो मैंने क्या ले लिया कि अब मैं इसको लेके चल पड़ती हूँ कि ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स है ना मेरा फाइनाइट है, ओके। तो लेट इफ़ पॉसिबल मेरा ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स है वो क्या फाइनाइट है, और फाइनाइट वैल्यू मैंने कोई मान ली कि वो एम है, जैसे हमने पिछले में माना था वैसे ही, कि क्योंकि मैं क्या करूँ इसके अंदर, अगर हमें इसको इनफाइनाइट प्रूव करना होता है ना तो हम यूजुअली थ्योरम्स के अंदर क्या करते हैं, इनफाइनाइट प्रूव करने के लिए उसको फाइनाइट लेके चल पड़ते हैं, उसके अंदर कॉन्ट्राडिक्शन आ जाती है, तो ऑटोमेटिकली क्या प्रूव हो जाता है कि हाँ भाई ये तो इनफाइनाइट ही था। तो हमें प्रूव क्या करना है कि अगर ऑर्डर ऑफ ए और order of A inverse equal होने चाहिए, ये प्रूव करना है। ऑर्डर ऑफ ए हमने इनफाइनाइट ले लिया और इसका हम कॉन्ट्राडिक्शन से इसको भी इनफाइनाइट बना देंगे। तो हमने क्या मान लिया कि ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स कोई एम है जो कि फाइनाइट वैल्यू है। अगर order of A inverse m है तो इसका मतलब क्या हो गया, ए इनवर्स की पावर एम हमें क्या देगा, आइडेंटिटी देगा according to the definition of order. तो हमारा ये हो गया।
अब हम इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ए की एम इनवर्स, मतलब ये इस तरीके से हमने इसको लिख दिया। ओके, तो हमारा ये आ गया। अब हमने क्या किया, इसके दोनों तरफ इन्वर्स ले लिया। अगर हम दोनों तरफ इन्वर्स ले लेंगे तो ए की एम की इन्वर्स का इन्वर्स हमारा किसके इक्वल आ जाएगा, ए की एम, और यहाँ पे ए की इन्वर्स हो जाएगा, ई की इन्वर्स, या फिर इसको इस तरीके से ओपन लिख देना, ए की एम की इन्वर्स का इन्वर्स ए की एम, और आइडेंटिटी का इन्वर्स हमारा क्या होता है, आइडेंटिटी के इक्वल होता है, और ए की एम इक्वल टू आइडेंटिटी आ गया, इसका मतलब क्या होगा, order of A less than equal to M आ गया। लेकिन हम तो ऑर्डर ऑफ ए क्या लेके चले थे, फाइन इनफाइनाइट लेके चले थे। कोई इनफाइनाइट किसी फाइनाइट वैल्यू से छोटी हो सकती है? एम तो हमने क्या लिया था, फाइनाइट वैल्यू, और ऑर्डर ऑफ ए हम लेके चले थे इनफाइनाइट। कोई इनफाइनाइट वैल्यू कभी भी फाइनाइट वैल्यू से छोटी तो हो ही नहीं सकती। सो लिख देंगे हम there is an contradiction, क्योंकि कोई भी इनफाइनाइट वैल्यू है वो फाइनाइट वैल्यू से छोटी नहीं हो सकती। इसका मतलब क्या हो गया कि जो हम लेके चले थे ना कि order of A inverse finite होगा, वो ऐसा नहीं होगा, तो जो ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स है वो भी मेरा क्या होगा, इनफाइनाइट होगा। तो जब मैंने ऑर्डर ऑफ ए फाइनाइट लिया तो ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स मेरा फाइनाइट आया, और उस केस में मैंने m equal to N prove कर दिया था। अगर मैंने केस सेकंड लिया कि ऑर्डर ऑफ ए इनफाइनाइट लिया तो हमने कॉन्ट्राडिक्शन से ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स को भी इनफाइनाइट प्रूव कर दिया। तो ये थी हमारी थ्योरम नंबर सेकंड कि हमारा जो ऑर्डर होगा ना एलिमेंट का, किसी भी ग्रुप के एलिमेंट का, उसका ऑर्डर और उसके इनवर्स का ऑर्डर ऑलवेज क्या होगा, इक्वल होगा। ओके, अब हम करेंगे नेक्स्ट थ्योरम। देखो नेक्स्ट थ्योरम क्या है हमारी, theorem number third. If the element A of a group G is of order n, मतलब ये तो हमें दे रखा है कि जो हमारा एलिमेंट है ना ए, जो कि ग्रुप जी का है, मतलब एक एलिमेंट ए है जो कि जी ग्रुप का हमने लिया है, तो हमें दे रखा है कि इस एलिमेंट का ऑर्डर क्या है, एन है, मतलब इस एलिमेंट का ऑर्डर क्या है, एन है। तो अब ये तो हमें चीज़ गिवन है, उसके बाद इन्होंने बोला then ए की एम आइडेंटिटी होगा अगर जो मेरा एन है ना वो एक n is an divisor of m, मतलब अगर ए की पावर एम आइडेंटिटी है तो एन होगा हमारा डिवाइजर ऑफ एम, और अगर मेरा n is an divisor of m है तो हमें प्रूव करना पड़ेगा कि ए की एम इक्वल टू आइडेंटिटी होगा। मतलब ये इफ एंड ओनली इफ का केस है। ये वैल्यू तो, ये चीज़ तो हमें गिवन है कि ये तो हमारी है ही, हमें प्रूव क्या करना है कि ए की एम आइडेंटिटी तब होगी तब हमारा n is a divisor of m होगा, और n is a divisor of m तब होगा जब मेरा ए की एम इक्वल टू आइडेंटिटी होगा, राइट। हमें क्या दे रखा है कि एक एलिमेंट है ए जो कि ग्रुप जी के अंदर से है, उसका ऑर्डर एन है, और ये वैल्यू तब होगी तब ये वैल्यू होगी, और ये बात तब होगी तब ये वैल्यू हमारी होगी। ओके, तो हम करते हैं इसका प्रूफ स्टार्ट। सबसे पहले तो जो गिवन चीज़ है हम वो लिख लेते हैं कि हमारा बोल रखा है इन्होंने कि the element A of a group G is of order N, मतलब जो मेरा सबसे पहले जो हमें गिवन है कि मेरा ऑर्डर ऑफ ए है ना वो एन है, ऑर्डर ऑफ ए एन है, उसका मतलब क्या होगा कि मेरी ए की पावर एन क्या देगी, आइडेंटिटी देगी। ये बात तो मैंने लास्ट लेक्चर में बिल्कुल अच्छे से समझा दी थी कि ऑर्डर ऑफ ए अगर मेरा एन है तो ए की पावर एन मेरा आंसर क्या देगा, आइडेंटिटी देगा। अब हम क्या लेके चल रहे हैं, अ, कि अगर मेरा ए की एम आइडेंटिटी है तो हम क्या प्रूव कर रहे हैं, अगर मेरा ए की पावर एम आइडेंटिटी है तो हम क्या प्रूव करेंगे कि n is a divisor of m, और अगर मेरा n is a divisor of m है तो हम क्या प्रूव करेंगे, ए की एम इक्वल टू आइडेंटिटी। तो एक बार हम लेके चलते हैं कि ऑर्डर ऑफ ए तो एन है दोनों ही केस में, मतलब ये बात तो हमारी दोनों ही केस में है। अब पहले हम क्या लेके चल रहे हैं, अगर मेरा एन डिवाइज़र है एम का तो हम प्रूव कर रहे हैं पहले कि ए की एम इक्वल टू आइडेंटिटी होगा, ठीक है। ऑर्डर ऑफ ए तो हमें गिवन है and n is divisor of m ये भी हम लेके चल रहे हैं, और हम प्रूव क्या कर रहे हैं, we shall prove that A की एम इक्वल टू आइडेंटिटी, ठीक है। और फिर कन्वर्स पार्ट में हम ये लेके चलेंगे कि ये है और ये हम प्रूव कर देंगे, ठीक है, क्योंकि थ्योरम में यही बोल रखा है। तो अब हमें इस चीज़ का यूज़ करना है, order of A equal to n है, इसका मतलब ये बात तो हमें है ए की power n equal to identity है, ये हमें पता चल गया। N is a divisor of n, n अगर मेरा एम का डिवाइज़र है तो if n is a divisor of m, तो मैं इस तरीके से लिख लिख सकती हूँ ना m equal to n cube, जहाँ पे क्यू मेरा कोई भी इंटीजर है। मान लो मेरा सिक्स है, इसको मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ ना थ्री इंटू टू, तो आ, मतलब थ्री तो इसको पूरा पूरा डिवाइड करेगा ही ना, अगर वो इसका डिवाइज़र है तो हम इस तरीके से उसको लिख सकते हैं कि m equal to n cube type से, मतलब वो तो फिर उसको डिवाइड करे क्योंकि ये पूरा पूरा डिवाइड कर रहा है, तो इसको मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ। ऑफकोर्स उसके मल्टीपल में मैं उसको लिख सकती हूँ, तो मैंने इस तरीके से इसको लिख दिया, ओके। और पूरा पूरा डिवाइड कर रहा है तो हमारा वैसे तो ये क्या होता है, आ, हमारी एक डिवीज़र एल्गोरिथम होती है, उसके अकॉर्डिंग क्या होता है m is equal to n cube plus r, क्योंकि इन्होंने बोल दिया कि ये पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, अगर पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है तो रिमाइंडर तो मेरा क्या है ज़ीरो है, इसका मतलब m equal to n cube बच गया यहाँ पे, तो m equal to n cube मैंने ले लिया, ओके। अब एक चीज़ और हमें प्रूव क्या करना है कि ए की एम इक्वल टू आइडेंटिटी, ये हमें प्रूव करना है। तो ए की एम हम लेके चल पड़ते हैं और फिर हम उसको क्या प्रूव करेंगे कि हमारा आइडेंटिटी आ गया। तो अगर मैं ए की एम यहीं पे लिख देती हूँ, यहाँ अच्छे से समझ आ जाएगा, ए की एम है, ओके, ये आ गया मेरा। एम की वैल्यू मेरी क्या है यहाँ पे एन क्यू, क्योंकि इसको पूरा पूरा डिवाइड कर रहा है, तो इस तरीके से हमने लिख दिया ए की एन क्यू, ये आ गया। इसको मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ ए की पावर एन की क्यू। ए की एन हमें क्या दे रखा है आइडेंटिटी, और आइडेंटिटी की पावर कुछ भी करो क्या आएगा वापस आइडेंटिटी आएगा। तो ए की एम मेरा किसके इक्वल आ गया आइडेंटिटी के इक्वल आ गया। यही हमें क्या करना प्रूव करना था। ऑर्डर ऑफ ए हमारा एन दे रखा है और n is divisor of m हमने लिया है, और हम प्रूव क्या करें कि ये वैल्यू इसके इक्वल आएगी, क्योंकि ये इसको पूरा पूरा डिवाइड करता है तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे रिमाइंडर क्या हो गया जीरो हो गया, तो m equal to n cube आ गया। देन हमें तो क्या प्रूव करना है कि ए की एम इक्वल टू आइडेंटिटी होगा, तो हम ये लेके चल पड़ेंगे। फिर एम की वैल्यू हमने यहाँ पे पुट करी, इसको इस तरीके से लिख दिया, ये हमारा क्या है आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी की पावर करेंगे तो आइडेंटिटी ही आएगा। तो ए की एम हमारा किसके इक्वल आ गया आइडेंटिटी के इक्वल आ गया, और यही हमें क्या करना था प्रूव करना था। अब कन्वर्स पार्ट में हम क्या करेंगे कि ऑर्डर ऑफ ए एन लेके चलेंगे, ए की एम आपको आइडेंटिटी लेके चलेंगे और प्रूव करेंगे कि n is a divisor of m okay तो अब हमारा है कन्वर्स पार्ट तो कन्वर्स ओके कन्वर्स में हम क्या लेके चलेंगे कि जो ऑर्डर ऑफ़ ए है, ये तो हमारे दोनों के लिए ही गिवन है। अब लेके चलेंगे कि ए की एम आइडेंटिटी है और we shall prove that m n is divisor of m ये हमें प्रूव करना है। मतलब एक तरीके से मुझे क्या प्रूव करना है इसके अंदर कि m equal to n Q होगा। ठीक है? जैसे मैं उस कंडीशन के अंदर ये लेके चल पड़ी थी ना कि n is divisor of m है तो उसका मतलब क्या था? M equal to n Q होगा हमारा। तो इसमें भी मुझे ये चीज़ प्रूव करनी है और ये चीज़ हमें क्या है? गिवन दे रखी है। ओके तो ऑर्डर ऑफ़ ए मेरा एन है और ए की power m equal to identity है। तो सबसे पहले जो हमें ये ऑर्डर ऑफ़ ए है अ, अगर मेरा एन है ऑर्डर ऑफ़ ए इसका मतलब मेरा क्या होगा? ए की n equal to identity okay also अब बाय डिवीज़न एल्गोरिथम हमारा क्या होता है डिवीज़न एल्गोरिथम से? M को हम किस तरीके से लिख सकते हैं? एन क्यू प्लस are इस तरीके से लिख सकते हैं जहाँ पे मेरा जो आर रिमाइंडर होता है वो ज़ीरो और एन के बीच में होता है। मतलब आर की वैल्यू या तो ज़ीरो या उससे बड़ी होगी और लेस देन एन होगी। ये हमारा हमने पढ़ रखा है छोटी क्लासेस में कि एल्गोरिथम के अकॉर्डिंग हमारा क्या होता है m equal to n Q plus r अब हमें किसी तरीके से क्या प्रूव करना है कि जो ये मेरा रिमाइंडर है ना वो ज़ीरो हो जाए मतलब ये इसको पूरा पूरा डिवाइड कर दे और ये मुझे क्या करना है इसके अंदर प्रूव करना है ओके तो m की वैल्यू हमने कुछ इस तरीके की ले ली और प्रूव क्या करना है कि जो मेरा रिमाइंडर है ना वो ज़ीरो आ जाए, तब वो इसको पूरा पूरा डिवाइड कर देगा। तो हमने m ले लिया ये, क्या एन क्यू प्लस आर अब हमें क्या दे रखा है कि ए की m equal to identity right तो ए की m हम क्या करेंगे, लेके चल पड़ेंगे। और किस तरीके से लेके चलेंगे कि हम यहाँ पे केस बनाएँगे। देखो क्या है, ऑर्डर ऑफ ए एन दे दिया, ए की एम आइडेंटिटी दे दी, ये हमें प्रूव करना था। ऑर्डर ऑफ ए अगर हमारा क्या था, एन था, तो इसका मतलब ये हो गया। डिवीजन एल्गोरिथम से मैंने ये लिख दिया। अब मुझे क्या प्रूव करना है कि आर मेरा क्या हो जाए, ज़ीरो हो जाए। तो मैं आर ज़ीरो हो जाए उसके लिए हम क्या करेंगे, कॉन्ट्राडिक्शन से प्रूव करेंगे इसको कि लेट इफ़ पॉसिबल, अगर पॉसिबल है तो मेरा आर है ना वो ज़ीरो नहीं है, ठीक है। उसके बाद मैं ये लेके चल पड़ी कि ए की एम इस तरीके से है। और इसको मैं क्या लिख सकती हूँ, एम की जगह एन क्यू प्लस आर, क्योंकि आर तो मेरा जीरो है तो यहाँ जीरो थोड़ा ना होगा, तो ये हमने लिख दिया। इसको मैं किस तरीके से लिख सकती हूँ, एक ही एन क्यू और एक ही आर, इस तरीके से लिख सकती हूँ। इसको मैं लिख सकती हूँ एक ही एन की क्यू और ए आर, एक ही एन मेरा क्या आइडेंटिटी, आइडेंटिटी की पावर क्यू, किसी की पावर आइडेंटिटी की पावर कुछ भी कर दे तो वो आइडेंटिटी होता है। एक ही आर की मल्टीप्लाई अगर मैं आइडेंटिटी के साथ करूँगी तो एक ही आर ही आएगा। मेरा एक ही एम इक्वल टू एक ही आर आ गया। एक ही पावर एम मुझे क्या दे रखा है, आइडेंटिटी दे रखा है, इसका मतलब ये identity equal to A R, मतलब ए की पावर are मेरा किसके इक्वल आ गया, आइडेंटिटी के इक्वल आ गया। ओके, ए की पावर are मेरा आइडेंटिटी आ गया। हमारा क्या होता था कि अगर मेरा ऑर्डर ऑफ ए एन है तो ए की पावर एन हमारा क्या आता था, आइडेंटिटी आता था। और जो ये एन वैल्यू थी ना वो सबसे लिस्ट वैल्यू होती थी और इससे छोटी कोई भी वैल्यू ऐसी नहीं हो सकती थी जो हमारा आंसर आइडेंटिटी दे दे। लेकिन यहाँ पे तो क्या हो गया कि आर एन से छोटा है और उसने आंसर आइडेंटिटी दे दिया, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो हम लिख देंगे दिस इज़ एन कॉन्ट्राडिक्शन, क्योंकि कोई ऐसी वैल्यू नहीं होगी एन से छोटी जो हमारा आइडेंटिटी आंसर दे दे। तो इसका मतलब जो हमारा आर है ना वो नॉट इक्वल टू ज़ीरो नहीं बल्कि इक्वल टू ज़ीरो होगा। और अगर आर मेरा ज़ीरो हो गया तो एम क्या हो गया मेरा एन क्यू प्लस ज़ीरो, मतलब एम क्या हो गया एन क्यू। इसका मतलब मेरा जो ये इसको पूरा पूरा डिवाइड कर देगा और M is an divisor of N हमारा हो जाएगा। ओके, तो ये थी हमारी थ्योरम नंबर थर्ड। देखो इससे हमारी एक बात और पता चलती है कि जैसे मेरा अगर ऑर्डर ऑफ अगर ए की पावर मेरी एन आइडेंटिटी है तो इससे हम क्या लिखते हैं कि ऑर्डर ऑफ ए है ना मेरा less than equal to N है। ऑल्सो अब हम इस थ्योरम के हेल्प से क्या भी लिख सकते हैं कि जो मेरा ऑर्डर ऑफ ए है ना वो डिवाइड करेगा एन को, ठीक, कि जो मेरा ऑर्डर ऑफ ए है वो पूरा पूरा किसको डिवाइड करेगा एन को। ये इस इस चीज़ का भी हम आगे बहुत सारी थ्योरम्स में यूज़ करेंगे, इसलिए मैंने आपको बिल्कुल अलग से बताइए क्या अगर ए की पावर आइडेंटिटी है तो ये तो हम लिख ही सकते हैं कि order of A less than equal to N होगा। ऑल्सो हम ये भी लिख सकते हैं कि जो ये ऑर्डर होगा ना ए का वो पूरा पूरा किसको डिवाइड करेगा, एन को डिवाइड करेगा। और इस चीज़ का हम थ्योरम से बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे आगे। ओके, अब हम एक थ्योरम रहती है हमारी लास्ट थ्योरम फोर्थ, वो भी हम इसी वीडियो के अंदर करेंगे। देखो हमारी ये थ्योरम क्या बोलते हैं कि the order of element of A and X inverse A X inverse A X are same. हमें क्या प्रूव करना है इसके अंदर कि जो इसका और इसका ऑर्डर है ना वो सेम होगा, और यहाँ पे जो ए और एक्स है वो क्या है, दो एलिमेंट हैं किसी ग्रुप के। ये थ्योरम हमारी जो सेकंड थ्योरम थी, मतलब जो ये हमने थ्योरम करी थी ये वाली, इससे कुछ कुछ रिलेट करते। इसमें भी हमें क्या प्रूव करना था कि जो ऑर्डर है ना ए का और ए इनवर्स का वो इक्वल प्रूव करना था, राइट। इसमें भी हमें क्या प्रूव करना है कुछ कुछ कि इसका और इसका ऑर्डर हमें इक्वल प्रूव करना है। उस थ्योरम में भी हमने क्या किया था, दो केस लिए थे कि या तो हमारा ऑर्डर फाइनाइट होगा या इनफाइनाइट होगा। तो हम यहाँ भी वही करेंगे ऑफ कोर्स कि या तो ऑर्डर हमारा क्या होगा इनका फाइनाइट होगा या फिर इनफाइनाइट होगा। उसी तरीके से हम लेंगे इसके अंदर भी। तो स्टार्ट करते हैं।
कि हमारा क्या the order of element A and this are same. ये हमें क्या प्रूव कर, करना है, प्रूव करना है। और ये हमें दे रखा है कि जहाँ पे हमारा ए और एक्स है क्या है, दो एलिमेंट है किसी ग्रुप की, ठीक है। तो हमारा मतलब ए जो एलिमेंट है वो ग्रुप का है, ठीक है। और हमें प्रूव क्या करना है कि prove that order of A और order of X inverse A X है वो क्या हो जाए, इक्वल हो जाए। तो हम दो केस लेके चलेंगे। केस नंबर फर्स्ट कि अगर मेरा सबसे पहले ऑर्डर ऑफ ए अगर फाइनाइट है तो if order of A is finite, तो हमें प्रूव करना है कि ऑर्डर ऑफ ए और ये हमारे इक्वल हो जाए। Then हम करेंगे कि अगर, अगर वो इनफाइनाइट है तो इसकी वैल्यू भी क्या आ जाए, दूसरे की वैल्यू भी इनफाइनाइट आ जाए। तो हमने क्या लिया, पहले फाइनाइट का केस लिया। तो फाइनाइट है तो हमने कोई मान लिया कि कोई फाइनाइट वैल्यू है, वो हमने क्या मान ली, सेज एन, कोई एन वैल्यू मान ली। तो order of A equal to हमने मान लिया एन, और order of X inverse A X हमने क्या मान लिया, एम। किसी तरीके से अब हमें क्या प्रूव करना है कि एन और एम हमारे क्या हो जाए, इक्वल हो जाए। ओके, इससे पहले मैं एक बात यहाँ पे लिख रही हूँ, इसका इस थ्योरम में यूज़ होगा आगे। अभी बस ये देख लो कि क्या किया मैंने। अगर मेरा इस तरीके से X inverse A X into X inverse A X, इसको मैं किस तरीके से लिख सकती हूँ, इनको इकट्ठा कर सकते हैं, एक्स इनवर्स ए और X X inverse A X, ये हमारा आइडेंटिटी हो जाएगा। और फिर यहाँ पे क्या बन जाएगा, X inverse A square X, इस तरीके से बन जाएगा। अगर मेरा X inverse A X into X inverse A X into X inverse A X अगर थ्री टाइम्स है यहाँ पे, मतलब यहाँ पे मेरा थ्री टाइम्स है, तो इसका तो मेरा क्या आया था, X inverse A square X और यहाँ एक्स इनवर्स ए एक्स, इन दोनों को करेंगे तो आइडेंटिटी हो जाएगा और ए स्क्वायर इंटू ए, ए की क्यूब एक्स, मतलब यहाँ पे जब मेरी दो पावर है तो यहाँ दो आ रहा है और एक्स इनवर्स एक्स रह रहा है। अगर यहाँ तीन है तो यहाँ तीन आ रहा है। अगर इसी तरह जाते जाते अगर मेरा यहाँ पे एन तक हो जाए ना तो ये क्या हो जाएगा, एक्स इनवर्स ए की एन एक्स। बस मुझे ये बताना था कि ऐसा होगा क्योंकि इस थ्योरम में आगे जाके इसका यूज़ होगा, ठीक है। मतलब यहाँ पे अगर इस तरीके के एलिमेंट हो ना तो सिर्फ क्या होता है इस पावर का, यहाँ पे फ़र्क पड़ता है कि यहाँ पे वही पावर आ जाती है जो ऊपर हो। अब वापस हम अपनी थ्योरम पे चलते हैं। क्या चल रहा था कि ऑर्डर ऑफ ए को हमें इसको ऑर्डर के इक्वल प्रूव करना था। हमने इसको ले लिया कि फाइनाइट है और हमने मान लिया कि ये एन वैल्यू और ये एम है और हमें एन और एम को इक्वल प्रूव करके दिखाना है, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे कि एक वैल्यू को लेके चलेंगे, दूसरी को उसके अंदर आ, मतलब less than equal to prove करके चलेंगे। जैसे उसमें आ गया था ना, या तो हम यहाँ प्रूव कर दें कि N less than equal to M है और M less than equal to N है, या फिर हम ये प्रूव कर दें कि एन एम को डिवाइड करे और एम एन को डिवाइड करे, इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये दोनों इक्वल है और इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, ये दोनों इक्वल हैं। जैसे जो लास्ट थ्योरम थी हमने उसके अंदर ये वाले टर्म्स का यूज़ किया था, इसके अंदर हम डिवीजन वाला करेंगे, ओके, कि अगर एन एम को डिवाइड करें और एम एन को डिवाइड करें तो वो इक्वल हो जाएंगे। अगर आप चाहो तो इसका भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि आगे थ्योरम्स में ज़्यादातर इसका यूज़ है, तो हम इससे करेंगे ताकि आगे भी आपको अभी से समझना स्टार्ट हो जाए कि ये इस तरीके से करने हैं, ओके। तो ऑर्डर ऑफ़ ए फाइनाइट है, एन ले लिया, एम ले लिया। अब हम करते हैं स्टार्ट। अगर मेरा जो order of x inverse A x क्या है, एम है, इस तरीके से मैंने ले लिया। इसका मतलब क्या है, क्या होता था मेरा ऑर्डर ऑफ ए अगर मेरा एम होता तो ए की power m equal to identity होता था, यहाँ ए की जगह ये है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, एक्स इनवर्स ए एक्स की पावर एम मेरा क्या हो जाएगा, आइडेंटिटी। अभी मैंने बताया था कि इस तरीके से होना उसकी पावर एन, तो यहाँ पे एन आ जाता है डायरेक्ट। अगर यहाँ पे एम है तो क्या आ जाएगा, एक्स इनवर्स ए की power m x equal to identity. मुझे इसको किस किसके साथ कनेक्ट करना है, ए के ऑर्डर के साथ, राइट। तो मैं कुछ चाहूँगी यहाँ पे कि मेरा कुछ ऐसा बच जाए यहाँ पे ए टाइप का, राइट, मतलब सिर्फ ये वाली टर्म बच जाए और ये टर्म हट जाए, कुछ मुझे ऐसा करना पड़ेगा। तो मैं क्या ले लूँ, इसकी प्री ऑपरेशन तो इसका एक्स के साथ करवा दूँ ताकि आइडेंटिटी बन जाए, और पोस्ट ऑपरेशन मैं एक्स इनवर्स के साथ करवा दूँ ताकि ये भी आइडेंटिटी बन जाए। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे तो एक्स ले लिया और यहाँ पे एक्स इनवर्स लिया। अब एक साइड तो हम ऐसा कर नहीं सकते, दोनों साइड करना पड़ेगा। तो ये हमारा इस तरीके से हो गया, ये इसको आइडेंटिटी बन गया, ये आइडेंटिटी बन गया, identity x E x inverse. अब आइडेंटिटी किसी के साथ कुछ प्रोडक्ट करो तो हमारा क्या हो जाता है, प्रोडक्ट का मतलब यहाँ पे क्या ऑपरेशन लगाओ तो हमारा वही एलिमेंट आ जाता है एक्स ई की पावर एक्स इनवर्स, तो हमारा ये आ गया। इसका मतलब क्या है कि जो मेरा ऑर्डर ऑफ ए है ना, वो क्या हो गया, Less than equal to identity. देखो कैसे, ये एक बार ये इसको और आगे सोल्व करो, यहीं पे लिख देती हूँ मैं ए एम। देखो ये आइडेंटिटी की प्रोडक्ट करेंगे इसके साथ तो क्या आएगा, x x inverse, x x inverse हमारा क्या आ जाएगा, आइडेंटिटी। अब देखो, अब ध्यान से दिखेगा कि ए की एम इक्वल टू आइडेंटिटी है, तो इसका मतलब क्या होगा कि या तो हम ये लिख सकते हैं कि order of A less than equal to m हो जाए, या फिर मैंने जैसे आपको लास्ट ईयर में बताया था ना वो रिजल्ट कि जो ऑर्डर ऑफ ए है ना वो कम्प्लीटली मेरा डिवाइड करेगा एम को। यहाँ से हमारा दो केस बन जाते हैं, तो हम यहाँ पे लिख देंगे, या तो आप ये लिख दो या ये लिख दो, कोई वो नहीं है, दोनों से ही हो जाएगा। तो ऑर्डर ऑफ ए मेरा डिवाइड कर रहा है एम को, ऑर्डर ऑफ ए मैंने ले लेके क्या चली थी मैं एन, तो मेरा इसका मतलब क्या हो गया एन डिवाइड एम, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट आ गई। ओके, मैं ये लेके चली थी मेरा एम से स्टार्ट करके, अब हम क्या करेंगे इससे स्टार्ट करके चलेंगे, मतलब उसकी एन पावर से हम स्टार्ट करके चलेंगे और उसको मतलब कुछ इस तरीके का प्रूव करने की कोशिश करेंगे कि एम डिवाइड एन हो जाए ताकि वो इक्वल प्रूव हो जाए, राइट। तो हम अब लेके चलते हैं यहाँ पे कि x, मतलब हम ये वाली टर्म कुछ एन टाइप की टर्म लेके चलेंगे, हमारा रहेगा तो यही, लेकिन हमें क्या एन टाइप की टर्म लेके चलेंगे क्योंकि हमें एन और एम को कनेक्ट करना है। तो हमने क्या लिया अब एक्स इनवर्स ए एक्स की पावर एन, और इसको ओपन कैसे लिखते हैं, x inverse A n x, इस तरीके से ओपन करते हैं, मैंने आपको बता दिया था, राइट। अब देखो जो मेरा ए ए की पावर ऑर्डर ऑफ़ ए अगर मेरा एन है तो इसका मतलब क्या होगा ए की power n equal to identity हो जाएगा राइट तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं? आइडेंटिटी एक्स इनवर्स आइडेंटिटी इसकी प्रोडक्ट किसी के भी साथ करो तो एक्स इनवर्स एक्स ही आ जाएगा और ये क्या होता है हमारा आइडेंटिटी होता ही है राइट मतलब मेरा ये आ गया ए एक्स की पावर मतलब ये हमारे किसके इक्वल आ गया? आइडेंटिटी के इक्वल आ गया और इसका मतलब क्या है कि मेरा order of x inverse A x वो क्या हो गया? वो पूरा पूरा डिवाइड करेगा एन को। इसका मतलब देखो, ये बताया था ना मैंने कि ए अगर ए की पावर आइडेंटिटी है तो ऑर्डर ऑफ़ ए हमारा डिवाइड करेगा पूरा पूरा एन का, यहाँ पे ए की जगह बस ये है, ओके? तो पूरा पूरा डिवाइड करेगा एन को। और ये हमारा क्या लिया था हमने? एम लिया था तो एम डिवाइड कर गया एन को। फ्रॉम फ़र्स्ट एंड सेकंड अगर मेरा एन एम को डिवाइड कर और एन एम को डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है? तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो मेरा एम और एन है ना, वो क्या है? इक्वल ही है। ऑफकोर्स तो फाइनाइट के केस में हमारे ये दोनों क्या आ गए? इक्वल आ गए। अब हम क्या लेंगे? केस नंबर सेकंड मतलब इनफाइनाइट का case. If order of A is infinite. जैसे मैंने थ्योरम नंबर सेकंड में बोला था कि इनफाइनाइट के केस में हम क्या करते हैं कि हम ये लेके चल पड़ते हैं कि अगर पॉसिबल है तो वो फाइनाइट है और अगर उसमें कॉन्ट्राडिक्शन आ गई तो हम बोल देंगे कि हाँ भाई इसमें तो कॉन्ट्राडिक्शन आ गई मतलब ये फाइनाइट नहीं है तो इनफाइनाइट ही था। ओके तो हम क्या करेंगे? लेट इफ़ पॉसिबल जो हमारा ये वाला ऑर्डर है ना वो क्या है? फाइनाइट है। Order of x inverse A x finite है और जो कि मैंने मान लिया कि वो एम के इक्वल है, कोई भी फाइनाइट वैल्यू ठीक है? तो हमारा ये है। इसका मतलब क्या होगा कि इसकी पावर एम करेंगे तो आइडेंटिटी आएगा तो एक्स इनवर्स ए एक्स की power m equal to identity और इसका मतलब क्या होता है कि एक्स इनवर्स ए की power m x equal to identity ये वाली बात से राइट तो हमारा ये आ गया। उसके बाद आ, अब हम क्या करेंगे, हमें तो इसको इसका कॉन्ट्राडिक्शन प्रूव करके दिखाना है मतलब कुछ इस तरीके से हमें प्रूव करके दिखाना है कि जो हम लेके चले ना इनफाइनाइट कि जिसका ए का ऑर्डर इनफाइनाइट है वो हम ए का ऑर्डर फाइनाइट आ जाए इससे कुछ तो हमारा कॉन्ट्राडिक्शन प्रूव हो जाएगा। तो मतलब मुझे यहाँ पे कुछ ए टाइप का चाहिए है तो अगर मुझे ये ए टाइप की टर्म्स अकेली चाहिए तो हम क्या कर देंगे, इसकी प्री मल्टीप्लाई एक्स के साथ कर देंगे मतलब प्री ऑपरेशन इसका एक्स के साथ लगा देंगे और पोस्ट ऑपरेशन एक्स इनवर्स के साथ ताकि आइडेंटिटी हो जाए। तो यहाँ पे x x inverse A m x और यहाँ पीछे एक्स इनवर्स लगा दिया तो एक्स आइडेंटिटी एक्स इनवर्स ये आइडेंटिटी ये identity identity A m identity. यहाँ पे हमारा क्या आइडेंटिटी किसी के साथ product x x inverse x x inverse identity हो जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा A m A m equal to identity का मतलब क्या है कि ऑर्डर ऑफ़ ए है ना मेरा वो क्या हो गया less than equal to m इसका मतलब ये हो गया। अब देखो हम लेके तो क्या चले थे कि order of A fine infinite है हमारा और हमारी जो एम वैल्यू थी वो क्या थी? फाइनाइट। और यहाँ पे क्या होगा कि इनफाइनाइट वैल्यू है ना, किसी फाइनाइट वैल्यू से छोटी है। ये कोई पॉसिबल है हमारे? तो पॉसिबल ही नहीं है कि इनफाइनाइट वैल्यू किसी फाइनाइट वैल्यू से छोटी हो। तो लिख देंगे हम so there is an contradiction और इसका मतलब हमारा क्या हो गया कि जो मेरा ऑर्डर ऑफ दिस है ना, वो भी क्या हो जाएगा? इनफाइनाइट हो जाएगा, बल्कि वो फाइनाइट नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे हमारा कॉन्ट्राडिक्शन आ गया। तो ये थी हमारी लास्ट थ्योरम। देन हमारे एग्जाम्पल्स बच गए। इसके मेन मेन कंक्लूजन हमारे क्या थे इस uh, इन थ्योरम्स के कि अगर मेरा ऑर्डर ऑफ ए एन है तो उसका मतलब होगा ए की power n equal to identity. Also अगर मेरा ए की पावर एन आइडेंटिटी है तो order of a less than equal to n होगा, या फिर ऑर्डर ऑफ ए डिवाइड करेगा पूरा पूरा एन को, ठीक है। एक हमने क्या पढ़ा था कि जो ऑर्डर ऑफ ए होगा ना और ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स वो हमारे क्या होंगे, इक्वल होंगे। ऑल्सो हमने एक और ये लास्ट थ्योरम पढ़ी है कि ऑर्डर ऑफ ए और order of x inverse A x हमारे क्या होंगे, इक्वल होंगे। ये हमने रिजल्ट करे हैं कुछ ऑर्डर से रिलेटेड। अब नेक्स्ट जो हमारी लेक्चर होगा उसके अंदर मैं आपको इसके एग्जाम्पल्स करवा दूंगी। Okay, thank you guys for watching my video. Please do like, share and subscribe to my channel. Thank you so much.